कहानी के सुरों में हम कुछ लड़कों को देखते हैं जिनोंने मास्क पहने हुए थे क्योंकि आज हैलोईन की रात है हैलोईन वो तैवार है जिसमें लोग अलग-अलग तरह के कपड़ी और मास्क पहन कर भूमा करते थे अब ये सब लड़के किसी को मारने के लिए पीछे भागते हैं वे चीज दरसल में एक स्केर क्रो है और ये स्केर क्रो की तरह दिखने वाला इंसान था स्केर क्रो वो जब अपसर खेतों में जानबडों के हमलों से बचने के लिए लगाया जाता है टाउन वालों का कहना था कि केवन ये एक एंटिटी है एक बूरी आत्मा जो स्केर प्रो के सखल में हर साल हैलोईन की रात को खेतों से जाकती है उस आत्मा को सब सैतूत के नाम से जानते थे वो सैतूत जब जाकता है तो एक चर्च के तरफ जाने लगता है ताकि वो चर्च क हेलोईंग की रात होती है, खेतों में से सैतूत उठकर चर्च की तरफ जाता है, मगर बहुत से लड़के जो उसके इंतिजार में थे उसका सिकार करने के लिए उसके पीछे भागते हैं, अब एक लड़का उसे पकर कर मार देता है और उसे खाने लगता है, तो सैतूत के जिस से बहुत सी कैंडी निकल रही थी, जिससे वो लड़का मज़े में खा रहा था, ऐसा क्यों हमें आगे की कहानी में पता चलेगा, ये लड़का जीत जाता है, अब जो टाउन का मालिक होता है, वो इसे बहुत बड़ा इनाम देता है, जिसमें गारी और पूरी दुनिया ऐसे थे, साथ ही उसकी फैमिली को भी बहुत कुछ दिया जाता है, वो लड़का इतना कुछ जितने के बाद बहुत कुछ था, और अपनी नई गारी लेकर दुनिया घूमने निकल जाता है, उस लड़के की फैमिली में उसके मॉम डैड और उसका चोटा भाई था, जिसका एक दिन थीयेटर के बाहर से गुजर रहा था, तो एक लड़की को देखता है, जिसका नाम कैली होता है, जो अभी अभी इस टाउन में सिफ्ट हुई थी, इसके बाद रिची अपनी स्कूल जाता है, जहां पर एक पूलिस आफिसर सब लड़कों को बता रहा था, कि इन के दिन पहले उस लड़कों को भूखा प्यासा बंद कर दिया जाता है, और इन्हें हैलोईन की रात को ही निकाला जाता है, ताकि ये खुंखार दरिंदे बनकर उस सहतूत का सिकार कर सके, और इस साल भी जो भी चितेगा, उसे भी लेटेस्ट कार और दुनिया घुमने इसलिए क्योंकि वो भी उसके बड़ा बड़ा न चाता था और खुद को बहादूर सामित करने के दौर में लगा था, जैसा कि इस गेम का वश्वूल था कि हर फैमिली से सिर्फ एक बार एक ही लड़का हिस्सा ले सकता है, तो रिची का भाई हिस्सा ले चुका था, मगर रिची फिर भी जबर्दस्ती अब हिस्सा लेना चाता था, इसलिए उस लड़के के साथ लड़ाई हो जाती है, जो नहीं चाता था कि इस गेम में हिस्सा ले, अब ऑफिसर आता है और दोनों को वहाँ से बाहर निकाल देता है, अब जो सैतूत की कहानी पूरे टाउन में हुई थी, कोई तो इस बात पर यकीन करता था, मगर कई ऐसे लोग भी थे जो इस बात को जूटी बता रहे थे, उनका मानना था कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जो लोग यकीन करते थे, उनका मानना था कि उन्होंने सैतूत को देखा, जो बहुत खदरनाक है, अब रिची तो इस्कूल से बाहरा जाता है, मगर वो लड़का जो उसके साथ क्लास में लड़ा था, अभी विल्स के पीछे था, इसलिए रिची कैली के पास ये टर्में आ गया था, वो उसे पॉपकॉंस और बॉटल देती है, क्योंकि उसे भी रिची अच्छा लगने लगा था, रिची उसे पूछता है कि आद हैलोईन की रात है, तो तुम डांस पर आ रही हो, जिस पर कैली कहती है कि नहीं, क्योंकि मैं ब्लैक हूँ, इसलिए मुझे किसी ने नहीं बुलाया, वो उसे कहता है कि एक बार मुझे जीद जाले दो, मैं सहतूत को मार कर सब कुछ हासिल कर लूँगा, और फिर हम दुनिया घुमेंगे जिसके बाद अब रिची वापस आकर अपने दोस्तों से मिलता है, एक दोस्त उसका बहुत डर्पोग था, जबकि दूसरा बहादू, वो रिची के जरीए जीतना चाहता था, ऐसा तब मुम्किन होता जब रिची गेम में हिस्सा लेता, इसलिए वो उसे उक्सा रहा होता है, और कहता है कि तुम्हें सबको यह साबित करना होगा, कि तुम भी अपने भाई से कम नहीं हो, तुम भी सब कुछ कर सकते हो, इसलिए अब रिची गेम में हिस्सा लेने के लिए पूरी तरह तयार हो जाता है, इस बारे में अपने मॉम डैट से भी बात करता है, मगर उसके मॉम डैट उसे मना करते हैं, रिची के डैड उसे कई बर समझाते हैं, जबकि रिची नहीं सुनता, तो इस बार उसके डैड जोर से थपर मारते हैं, मगर अब तो रिची की जिन थी, कि वो सहतूद का सिकार जरूर करेगा, आखे रिची के मौम डैड उसे क्यों मना कर रहे थे, क्या रास था इसके पीछे तभी रिची को अपने भाई का लेटर आता है, और एक कार्ड भी मिलता है, जो अपसर वो इसके पास भेजा करता था, इसके बाद रिची अपने घर से बाहर आ जाता है, जहां पर उसे अपने भाई की दोस्त मिलती है, जो आज भी उसके भाई का इंतिजार कर रही थी, ज नहीं हैलोईन की रात को जिन्दा हो कर सेहतूत बनने वाला था। ऐसा कैसे मुम्किन था। यह समय में देरे-देरे कहानी में आगे पता चलेगा। एक दिन जब रिची स्कूल जाड़ा था तो उसे रास्ते में वही लड़का मिलता है जो इसकूल में अक्सर उसे तंग क्या करता था। वो अब भी रिची को रोप कर पूरी तरह से मारता है और उसके पैंट से बेल्ट को उतार लेता है। यह बेल्ट रिची के भाई ने उस रास्ते में उसे ऑफिसर ने पकर लिया था जब रिची भागने की कोसिस करता है तो पुलिस ऑफिसर उसे पकर लेता है और खूब मारता है जिस वज़े से वो बेहोस हो गया था अब हैलोईन की रात आने वाली थी इसलिए सब लड़कों को भूखा प्यासा उनके घड़ो भी हो जाता है इधर रिची जिसको पुलिस की मार के बाद अब हो साया था उसके डैड उसे कहते हैं कि देखो बेटा तुम्हारे पास सब कुछ है तुम इस मौत में क्यों जाना चाहते हो उसकी मौम भी उसके आगे हाथ जोड़ती है मगर वो किसी की भी बात नहीं सुनता और अपने दोस्तों के साथ एक गारी में बैठकर सैतूत के सिकार पर निकल जाता है ये सब ड्राउन मस्ट पहनते हैं मगर रास्ते में सैतूत इनकी गारी से टकड़ा गया था अब वो एक के करके सब को मार रहा था वो रीची के एक दोस्त के कुलहारी से दो टुक्रे कर रीची और उसका दूसरा दोस्त अब भी सैतूत के पीछे थे मगर अचानक उसके दोस्त का आदासर गायब हुझाता है उसे भी सैतूत ने मार दिया था अब बचा था तो सिर्फ रीची सैतूत उसके सामने आ जाता है जिसे दीकर वो डर गया था और भागने लगता है वहाग कर अपने घड़ आ जाता है, मगर उसके मॉम डैड उसे अंदर आने नहीं देते, उनका कहना था कि वो जाकर सहतूत का सिकार करे और इनाम जीत कर उनकी जिन्दगी को आसान बनाए, इसलिए उसे अंदर आने नहीं देते, तब ही बाहर से एक बच्चा जो खिरकी पे खड़ा था, वो रिची के दोस्त को बताता है कि तुमारे पीछे सहतूत है, और होता भी ऐसा ही है, रिची का दोस्त उसे देख कर यहां से भागता है, वो एक बेस्मेंट में पहुंचता है, जहां पर बहुत से लड़के छिपे हुए थे, वो उनसे कहता है कि दरवाजा पुलो, मुझे भी अंदर आने दो, पर वो उसे पैसे मांगते हैं, लेकिन कुछ देर के बाद वो लड़के ये फैसला करते हैं कि उन्हें दरवाजा कोल देना चाहिए, और उसे अंदर आने देना चाहिए, मगर इस फैसले में उन्हें बहुत देर हो गई थी, जैसी वत कपड़े के दो हिससे कर देते हैं, और फिर बेसमेंट के अंदर जाकर सभी लड़कों को मार देता है, बाहर खून के फुहारे निकल रहे थे, जिसे खिरकी में छोटा बच्चा खाड़ा देखकर चीख रहा था, वो देर रिची और कैली भी पुलिस ओफिसर के घर पहुं थी, तब ही उनके पास वही लड़का जाता है, जिसकोल में रिची का दुस्मन था, उससे तंक्या करता था, अब यहाँ पर उनके बीज में लड़ाई हो जाती है, कैली उन्हें मार कर बेहोस कर देती है, यह दोबारा से अपनी गारी में जाकर बैट जाते है, तब ही जब उसकी नजर सैतूत की बेल्ट पर जाती है, तो वो एक तम से उस पर गोली चलाने से रुख जाता है, तब ही जब सैतूत उन पर हमला करने लगता है, तो कैली उसे मार कर बेहोस कर देती है, और रिची को वहाँ से ले आती है, यह दोनों गारी में बैट कर रिची के घर पह उसे पता चलता है कि जो भी जीतता है, वो यह टाउन छोड़कर चला जाता है, और फिर दोबारा कभी वापस नहीं आता, सब यही कहते हैं कि वो दुनिया गूंग रहा है, और मजे कर रहा है, मगर असल में यह सब जोड़ था, कोई जानता ही नहीं था कि जीतने के बाद उन लोगों का क्या हुआ, अगर पता भी है, तो कोई बताता नहीं है, वे चीज समझ गया था, जो लेटर्स उसके पास उसके भाई की आया करते थे, वे असल में उसकी मॉम भीजा करती थी, ताकि उसे हिम मत मिलती रहे, असल में रिची का भाई मर चुका था, रिची की कोई और नहीं, बलकि रिची का भाई था, जो पिछले सार इस गेम को जीता था, जिसको हमने कहानी के सुरू में देखा था, इसलिए रिची उस बेल्ट को देखकर रुग गया था, असल में होता हिया है, कि जो भी लड़का जीता है, उसे टाउन के मालिक बहुत से पैसे देता है, और उसे दुनिया गुमने बाहर भेज देता है, असल में तो कोई भी कभी इस टाउन से बाहर गया ही नहीं, पुलिस ओफिसर रास्ते में उस लड़के को मार देता था, फिर जिसके जिसम इस्तमाल करके अगला सहतूत बनाया जाता था, इसलिए ये रून था कि ह लड़का मर जाएगा, और अगला सहतूत बनेगा, यह बात उन्हें बाद में पता चलती है, मगर जानने के बाद भी वो फैमिली कुछ नहीं कर सकती, उन्हें ड़राया जाता है, नहीं तो टाउन से बाहर भेज दिया जाता है, और ना ही कुछ बोलेंगे, ये सारा काम वह जान को बचा सके, उन्हें दुख था कि उनका बड़ा बेटा ऐसा ही उन्हें छोड़कर चला गया, मगर ये सारी सचाई कभी वह डिची को नहीं बता सकते थे, अब भी उन्हें अपने बेटे की मौत का अफसोस था कि मरने के बाद भी उसकी आत्मा सहतूत की सकी में घूम को मार रही है, उसे काला जादु करके फिर से जिन्दा किया गया है ताकि उसे फिर से मारा जा सके, असल में यह सब काम इस टाउन का मालिक करवाया करता था, वो हर साल इस तरह का काला जादु किया करता था पैसे कमाने के लिए ताकि गवर्मेंट को लगे असल में इस पासकता अपने बेटे से जिस पर वो ऑफिसर कहता है कि तुम्हें यह सब करना ही होगा और अपनी जुवान बंद रखने में ही तुम्हारी भलाई है उदर रिची के पास कैली होती है जो उसे कह रही थी कि तुम्हें यह टाउन छोड़ कर चले जाना चाहिए मगर रिची के पहले से उसके डैड बैठे थे जो बिलकुल चुप थे सच्चाई जाने के बावजूद भी वो रिची को कुछ नहीं बताते रिची उन्हें बताता है कि डैड मॉम हमें छोड़कर जा चुकी है यह सुनकर उसके डैड तूर जाते है तब ही उदर सहतूद भी आ जाता है यानि की रिची का भाई जिसे पीछे से एक लड़का आकर मार देता है वो आकर रिची के पास गिर जाता है और इशारा करता है कि वो उसे मार दे रिची सारी सचाई जाने के बाद समझ जाता है कि यह तो उसका भाई है अब उसके पास कोई और रास्ता नहीं था इसलिए उसे मार देता है और इस साल का विनर भी बन जाता है और गेम के रूल के मुतावित उसे दुनिया घुमने के लिए भेज दिया जाता है सभी टाउन बाले बहुत खुश थे क्यूंकि कोई भी असलियत को नहीं जानता था अब रिची के डैट पुलिस ऑफिसर को मारने के थी ये देखकर रिची कैली को गारी में चिपने को कहता है और उसे ये भी कहता है कि मैं अगर 10 मिनेट में वापस ना आया तो तुम अकेले ही टाउन को छोड़ कर चली जाना अब ऑफिसर रिची को लेकर वहां जाता है ऑफिसर इस बात को नहीं जानता था कि रिची को सार बनाया करता था और कबर में दफना देता था जो उसके लिए ही खोदी गई थी मतलब इस साल के विनर के लिए जिसकी बाद वहां पर रिची के डैट पहुंचते हैं जो अपने बेटे को तो नहीं बचा सके थे पर कैली इस टाउन को छोड़ने को कहती है अब कहानी दिखा प्रिफाइस कुरवानी देनी पड़ेगी अब रिची को देखते हैं जो सहतूत बनकर जोर से चीकता है मतलब कि अब पूरे टाउन को जलाने वाला था और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी भी यही पर खत्म हो जाती है